FMCG कंपनियों ने दस फीसदी तक दाम बढ़ा दिए हैं। मांग में कमी की वजह से बाजार में जो सुस्ती देखी जा रही थी, दाम बढ़ने से उसका मुकाबला किया जा सकेगा। टूथपेस्ट 10 प्रतिशत तक महंगे हुए हैं। आपको बता दें, हल्क के पेप्सोडेंट और कोलगेट 2 से 10 फीसदी तक महंगे हुए हैं। डाबर का 200 ग्राम का मिसवाक 8 प्रतिशत तक महंगा हुआ है। मैरिको के कुछ उत्पाद भी 11 प्रतिशत तक महंगे हो गए हैं। नेस्ले के कुछ उत्पाद 9 प्रतिशत तक महंगे हो जाएंगे। डिटर्जेंट भी 2 से 4 फीसदी तक महंगे हो जाएंगे। सिर्फ साबुन, खाद्य तेल, बिस्कुट महंगे नहीं होंगे।
चाय, कॉफ़ी और टूथपेस्ट, शैम्पू ये सब हाल फिलहाल महंगा हो गया है। FMCG कंपनियों ने अपनी कीमतों में 10 परसेंट तक का इजाफा कर दिया है, जिसमें टूथपेस्ट की कीमतों में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। एचयूएल ने अपने टूथपेस्ट ब्रांड पेप्सोडेंट की कीमतों में 2 से 10 परसेंट तक की बढ़ोतरी की है। कोलगेट की कीमत भी इतना ही बढ़ी है, जैसे कि 100 ग्राम कोलगेट विजिबल वाइट पैक की कीमत 15 परसेंट बढ़ी है। डाबर ने भी अपने 200 ग्राम मेसवॉक टूथपेस्ट की कीमतों में 8 परसेंट की बढ़ोतरी की है। पैराशूट हेयर ऑयल का 200 मिलीलीटर और 300 मिलीलीटर का पैक 11 परसेंट महंगा हो गया है, जबकि 475 ग्राम बजाज आलमंड ड्रॉप की एमआरपी अब 64 रुपीस से बढ़ के 66 रुपीस हो गया है। नेस्कैफे क्लासिक और नेस्कैफे गोल्ड की चुनिंदा पैक अभी थ्री टू नाइन परसेंट महंगा हो गया है। एचयूएल ने ब्रू गोल्ड का 50 ग्राम पैक भी 8 परसेंट महंगा कर दिया है। टाटा कंज्यूमर ने 100 ग्राम की टाटा कॉफ़ी ग्रैंड की कीमत ने भी 10 परसेंट की बढ़ोतरी की है। भारत में कॉफ़ी से ज़्यादा चाय की खपत है। ऐसे में जब मैं अब बताने जा रही हूँ वो और भी चुप सकता है, क्योंकि चाय में तीन से पाँच परसेंट की महंगी हो गई है। जैसे टाटा टी गोल्ड ने कुछ पैक्स की कीमत थ्री टू फाइव परसेंट बढ़ाया है। शैम्पू भी महंगा हुआ है, जैसे हेड एंड शोल्डर की कीमत फोर टू सिक्स परसेंट बढ़ी है। पैंटीन की कुछ पैक्स की कीमत फाइव टू थर्टीन परसेंट बढ़ी है। डिटर्जेंट में भी रिन और सर्फ एक्सेल क्विक वॉश और एरियल कंप्लीट की कीमतों में दो से चार परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई है। सोप, एडिबल ऑयल और बिस्किट केवल तीन कैटेगरी में प्राइस राइज नहीं हुआ है। बच्चों के लिए हेल्थ ड्रिंक कॉम्प्लान उसके 500 ग्राम चॉकलेट फ्लेवर पैक में भी 5 परसेंट प्राइस बढ़ाया गया है। जानकार बताते हैं कि अभी प्राइसेस और भी बढ़ सकती है। जाहिर है ये कॉमन कंज्यूमर्स की जेब पर भारी पड़ेगा।